अगर आपके पास 15 लाख रुपए नहीं है तो आप कोई प्लॉट यहाँ परचेज नहीं कर सकते हो। पंद्रह लाख, दस से पंद्रह लाख रुपए अगर आपके पास कैश नहीं है तो आप नहीं परचेज कर सकते दोस्त। कैसे, उसका रीज़न बता देता हूँ, समझा देता हूँ, देखिएगा एंड तक, समझिएगा अच्छे तरीके से। यहाँ दोस्तों दुनिया भर के जो है कि बिल्डर्स हैं और मैं किसी भी बिल्डर को रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, पहले बता दूँ आपको। अगर आप किसी बिल्डर से संपर्क करते हैं तो आपकी अपनी जिम्मेदारी है, ठीक है। मैं आपको बस यहाँ का एरिया दिखा रहा हूँ कि एरिया कैसा है। देखिए सारे बिल्डर्स, जितने भी बिल्डरों के ऑफिस है सब यहीं पे है लगभग, ठीक है। मैं फिर बता दूं कि मैं किसी बिल्डर को प्रमोट नहीं कर रहा हूं, आपकी अपनी जिम्मेदारी है अगर आप किसी से कांटेक्ट करते हैं तो। सामने देखिए 37 का ये एंट्रेंस है, वो सामने हेलीपैड दिखाई दे रहा है। जूम कर देता हूँ, आपको रोड पे भी दिखाई दिया है मैंने। नमस्कार, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने चैनल Kantry Vlog पे। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग कहते हैं कि सर लोन वाली प्रॉपर्टी दिखाइए, लोन वाली प्रॉपर्टी दिखाइए, तो जी आपके लिए आज लोन वाली प्रॉपर्टी आ गई है, ठीक है। और अब ये मत शिकायत करिएगा कि सर लोन वाली प्रॉपर्टी नहीं दिखाते हो, ठीक है। हाथ जोड़ के आप लोगों से विनम्र निवेदन है। आज मैं आ गया हूँ रोहिणी सेक्टर 37 में और यहाँ पे जो प्रॉपर्टी है वो आपको सारी की सारी लोन पर मिल जाएगी। यहाँ पर दो टाइप के प्लॉट्स मिलते हैं आपको, फ्री होल्ड और लीज होल्ड। तो चलिए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे लोकेशन की कि ये लोकेट कहाँ पे है, कहाँ पे स्थित है। तो इसका जो बिल्कुल सिंपल सा मैप है, सिंपल सी लोकेशन है, वो ये है कि रिठाला मेट्रो स्टेशन यहाँ से लगभग चार किलोमीटर है और रिठाला मेट्रो स्टेशन से जो सीधा रोड आता है वो रोड जो है यहाँ पर सेक्टर के बाहर, यानी कि सेक्टर, ये जो 37 सेक्टर है जहाँ मैं अभी खड़ा हूँ, ये B three sector, B three pocket है, इस तरफ बी वन है और उससे आगे जाएंगे तो ए वन पड़ेगा। तो ए वन से दूरी पास है और जहां मैं खड़ा हूं यहां पे दूर है, ये एंड है। लेकिन इसके फ़ायदे भी हैं, अभी आपको सब गिनवाऊंगा। अभी हम लोकेशन समझ लेते हैं। रोहिणी जो रिठाला मेट्रो स्टेशन है वहाँ से ये तीन से पाँच किलोमीटर पड़ेगा। ए वन पड़ेगा तीन किलोमीटर और ये जो C C C C one last में है बिल्कुल, तो वो आपको पड़ेगा लगभग पाँच किलोमीटर के आसपास, ठीक है। मैं अभी बी थ्री में खड़ा हूँ। जैसे कि पीछे देख सकते हो डेवलपमेंट यहाँ चल रही है, प्लॉट्स पे बहुत सारे लोगों ने, हालांकि अभी ज़्यादातर जो है डीलरों ने ही बना रखे हैं, अपने यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कर रखे हैं, लेकिन आप भी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, सारी फैसिलिटी अवेलेबल है, ठीक है। तो लोकेशन के हिसाब से रिठाला मेट्रो स्टेशन हो गया पास में।
और एक बात और है कि यहाँ पर जो है रिठाला से मेट्रो ना फेज़ फोर के जो फे, फेज़ फोर का जो डेवलपमेंट है मेट्रो का, वो यहाँ पे सामने ही आपको एक स्टे, स्टेशन मिलेगा। एक मिलेंगे या दो मिलेंगे, एक मिलेगा आपको दो ढाई किलोमीटर पे और एक मिलेगा यहाँ पे सामने आपको सेक्टर के बाहर। और U E R urban extension road two वो जो है कि यहाँ बाहर में ही है, ठीक है ना। सामने आपको दिख रहा होगा, यहाँ से एक किलोमीटर दूर है लगभग। और ये जो रिठाला से आ रहा है आपका रोड, मैं अभी बाहर आपको दिखा दूंगा उसकी लोकेशन। वो रिठाला से जो रोड आ रहा है वो सीधा जा रहा है यू ई आर सेकेंड में मिल रहा है, ठीक है। और यू ई आर सेकेंड पे ये रिठाला से मेट्रो आएगी और यू ई आर सेकेंड होके बक्करवाल जो गांव है वहाँ से होते हुए बवाना चली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा वो वाकई हंड्रेड परसेंट वर्थ होगा और आपको वैल्यू मिलेगी हमेशा। याद रखिएगा इस बात को कि यहाँ पर आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो हंड्रेड परसेंट सिक्योर है, सेफ है और फ्यूचर में आपको रिटर्न्स भी अच्छे मिलेंगे। तो बात करेंगे अब नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की और आईजीआई एयरपोर्ट की और एम्स की। तो सारे के सारे यहाँ से, जैसे कि मैं आपको बताता ही रहता हूँ, यहाँ से लगभग आपका एक से सवा घंटे का रास्ता है, यानी लगभग 25 से 30 किलोमीटर की डिस्टेंस है। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की लगभग डिस्टेंस पड़ेगी 25 किलोमीटर, आईजीआई एयरपोर्ट की लगभग इतनी ही पड़ेगी और एम्स की आपको यहाँ से लगभग 30 से 35 किलोमीटर डिस्टेंस पड़ेगी। तो आप जो है कि यहाँ से, और एक तो वेल कनेक्टेड है, आप आराम से कोई भी अपना मेट्रो भी पकड़ सकते हैं यहाँ से, या ऑटो पकड़ें, बस पकड़ें, हर चीज़ की फैसिलिटी अवेलेबल है। सामने बाहर से जो है कि आपको सब कुछ मिल जाता है, ठीक है। तो सेक्टर 37 है और यहाँ से आपको सारी फैसिलिटीज़ हैं। तो ये तो ये तो आपकी होगी लोकेशन की बात, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे फैसिलिटीज़ की। तो दोस्तों देखिए, आपको बता दूं कि हॉस्पिटल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हॉस्पिटल है, रिठाला मेट्रो के पास ही है, ठीक है। अगला जो पड़ेगा रोहिणी ईस्ट पड़ेगा शायद, वहाँ पे है और यहाँ से वो छः सात किलोमीटर पड़ता है। लेकिन हाँ, अगर आप ड्राइविंग की बात करेंगे तो पाँच मिनट की दूरी पे है, सिंपल सी बात है, क्योंकि सीधा रोड जा रहा है, कहीं नहीं मुड़ना है, रेड लाइट भी एक आधी पड़ती है, तो आप पाँच मिनट वहाँ पहुँच जाएंगे हॉस्पिटल में, ठीक है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल बता रहा हूँ। प्राइवेट हॉस्पिटल की बात करेंगे तो यहाँ अगल में बगल में जो है कि अगल बगल कॉलोनी भी है, तो अभी तो यहाँ फ़िलहाल में कॉलोनी में आपको प्राइवेट डॉक्टर्स मिलेंगे, क्लिनिक मिलेंगे, नर्सिंग होम मिलेंगे। यहाँ पे अभी पूरी डेवलपमेंट नहीं है, हॉस्पिटल्स नहीं है, स्कूल नहीं है, पहले बता दूँ आपको। अभी आप यहाँ पे फ्री होल्ड प्लॉट अगर ख़रीदते हो, आपको लोन भी मिल जाता है, आप जो है कि अपना प्लॉट लेके कंस्ट्रक्शन भी कर सकते हैं, रह भी सकते हैं। लेकिन स्कूल के हिसाब से, हॉस्पिटल के हिसाब से नियर बाई अभी आपको कॉलोनियों में जाना पड़ेगा, ठीक है ना। अभी डेवलपमेंट नहीं है, पाँच साल मान के चलिए कि फुल डेवलपमेंट जिसमें हॉस्पिटल्स भी, स्कूल्स भी, ये सारी चीज़ें बनने में टाइम लगेगा, ठीक है। तो जो बेसिक एमिनिटीज़ है कि वाटर सप्लाई दिल्ली जल बोर्ड की आपको मिली रही है, टीपीडीडीएल का आपको पावर कनेक्शन मिल जाएगा, इसके बाद सीवर लाइन यहाँ पे है ही, रोड यहाँ पूरे डेवलप हैं। और सबसे बड़ी बात कि इसमें आपको घूमने फिरने और मौज मस्ती के लिए ग्रीन एरिया बहुत ज़्यादा मिलता है। ग्रीन एरिया मीन्स पार्क आपको मिल जाते हैं, कम्युनिटी आपको कम्युनिटी हॉल्स मिल जाएंगे, यानी सारी चीज़ें जो है कि यहाँ पे डेवलप होंगी। तो आप एक नंबर का समझ सकते हो इसको कि जो इन्वेस्टमेंट है वो आपकी एक नंबर की है।
तो ग्रीन एरिया बहुत होता है, ये तो आपको पता ही होगा कि यहाँ पार्क होते हैं, हर छोटे छोटे पार्ट्स के बाद जो है पॉकेट के अंदर भी जो है कि पार्क होते हैं और पॉकेट के बाहर बड़े बड़े पार्क होते हैं। और जो सेक्टर जो मैं आपको बता रहा हूँ, सेक्टर के मुहाने पर जो रिठाला से रोड आ रहा है, रिठाला के रिठाला से रोड के साथ में दोनों साइड में आपका काफ़ी जो है कि ग्रीन एरिया दिया गया है। यानी दोनों साइड में आपको कोई कमर्शियल एक्टिविटी के लिए प्लॉट नहीं दिए गए हैं, बल्कि दोनों रोड के साथ जो है कि आपको बहुत बड़े एरिया में रोड के साथ साथ, ठीक है, लगभग 10 से आ, ये समझ लीजिए लगभग 50 से 60 मीटर का जो है ना ये ग्रीन एरिया दिया गया रोड के साथ साथ। तो यहाँ पर जो इन्वायरमेंट होगा आने वाले टाइम में वो बहुत खुशनुमा होगा। हालांकि अभी भी आप देख सकते हो प्लांट्स जो है कि रोड के साथ साथ आपको दिख रहे होंगे, जूम नहीं होता है फिर भी थोड़ा सा आप ध्यान अगर लगाओगे तो देखोगे आप, ठीक है। रोड पर भी चलिए आपको मैं दिखा देता हूँ, चलते हैं रोड की तरफ और वहाँ का सीन देख लेते हैं कि भाई एंट्री कैसे है और रिठाला से कैसे रोड आ रहा है और यू ई आर में यू ई आर टू में कैसे मिल रहा है आके, ठीक है। चलिए रोड देख लेते हैं। तो दोस्तों ये रोड जो है रिठाला से आ रहा है, ठीक है, और ये सीधा रिठाला से कहीं नहीं मुड़ना है, सीधा रिठाला से आ रहा है, ठीक है, जो रिठाला मेट्रो स्टेशन है। और ये जो है चला जाता है यहाँ पर सामने, ज़्यादा दूर नहीं है, सामने ये आधा किलोमीटर है। U E R two urban extension road two पे चला जाता है, मिल जाता है, ठीक है, सामने ही है। और कोने पे कॉर्नर पे ही सामने, अगर मैं जूम करके दिखाऊँ तो देखो आप, सामने जो है कि मोड़ है, बोर्ड भी आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। कोने पे ही रोहिणी का हेलीपैड है जो सेक्टर 36 में पड़ता है, ठीक है। और यहाँ से ये देखिए, ये है एंट्री, दिखा देता हूँ आपको। ये 37 का जो पॉकेट बी फोर और बी थ्री है वो है। यहाँ पे लेफ्ट में बी फोर बी थ्री है और राइट में सी टू सी वन है, ओके। और आपको ना ग्रीन एरिया भी दिखा देता हूँ, देखो रोड के साथ साथ ये पूरा ग्रीन एरिया है, ठीक है। ये पट्टी जो है ग्रीन एरिया की पट्टी है, ठीक है। और ये पूरा ही ग्रीन एरिया है, साथ साथ में रोड के चलता है। और यहाँ सामने भी आप देखो ग्रीन एरिया डेवलपमेंट किया गया है पूरा की पूरा। तो डीडी आपको डेवलपमेंट तो दे रहा है यहाँ पे, काफ़ी अच्छा ग्रीन एरिया भी दे रहा है, पार्क भी देगा, ठीक है। तो जो भी आपको समझ में आए मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो दोस्तों आपको एक बार मैं साइट दिखा देता हूँ, ठीक है, कि यहाँ पे जो डेवलपमेंट चल रही है कैसी डेवलपमेंट चल रही है। ज़्यादातर बिल्डरों के ही प्लॉट हैं यहाँ पे, ठीक है, लेकिन उसके अलावा जो है कि और भी कंस्ट्रक्शंस यहाँ पे चल रही हैं। आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ ताकि जो है आपको बेहतर दिखाई दे, और जूम कर लेता हूँ, ठीक है। हम्म, अब देखिए तो यहाँ पे डेवलपमेंट तो है, देखिए पहले से रोड बने हुए हैं, सीवर लाइन बिछी हुई है, तो इसलिए यहाँ पर इन्वेस्टमेंट अच्छा हो सकता है आपके लिए। लेकिन डीलरों के चक्कर में मत पड़िएगा, पहले ही बता रहा हूँ आपको, बहुत ज़्यादा ब्लैक मनी यूज करते हैं भाई साहब। यानी जो रियल सर्कल रेट है ना उस पर तो आपको प्लॉट मिलने से रहा। देखिए ये डेवलपमेंट है सारी।
कंस्ट्रक्शन भी चल रही है, क्योंकि मैंने जूम कर रखा है तो इसीलिए थोड़ा, थोड़ी क्लियरिटी जो है ना इतनी अच्छी नहीं है दोस्तों, ठीक है, थोड़ा कम कर देता हूँ। ये देखिए, तो ठीक है, रोड रोड वोड बने हुए हैं आपके आराम से, कोई इन सब चीज़ों में कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। डेवलपमेंट पूरी चली रही है, अच्छी तरह से आप देख ही रहे हो। यहाँ पे आप बना के रहना चाहो तो रह सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है ना। ये बी थ्री पॉकेट है, ठीक है। यहाँ पे जो रोड है वो बने हुए हैं पहले से, ठीक है, आपको पता ही होगा। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरफ से दिखाता हूँ, इस तरफ से बेहतर रहेगा। देखिए सारी रोड बनी हुई है, ये नौ मीटर की रोड है, ठीक है, और ये ऐसे ही सारे कटे हुए हैं नौ नौ मीटर के। और देखिए सीवर लाइन के जो आपको ढक्कन है वो भी दिख रहे होंगे, ये सारे के सारे देखिए सीवर लाइन के आपको ढक्कन भी दिख रहे होंगे यहाँ पे बीच बीच में, ठीक है। तो रोड जो है कि बने हुए हैं अच्छी तरीके से, सारे प्लॉट्स कटे हुए हैं, पॉकेट पहले से पूरी तरह से डेवलप है। आप अगर रहना भी चाहें तो आराम से आके रह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। डेवलपमेंट पूरा हो रखा है। अगर आप देखो तो यहाँ पे देखिए रोड बना हुआ है, पॉकेट का लास्ट का रोड है ये, और सारे राइट एंगल होते हैं। राइट एंगल का मतलब होता है कि नब्बे डिग्री पे एक दूसरे को काटते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर जो बसावट होती है, क्योंकि पहले से प्लान्ड है, तो बिल्कुल अच्छी तरीके से आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और फ्यूचर में जब पूरी डेवलपमेंट होती है तब भी आपको कंजेस्टेड नहीं लगता है, क्योंकि भाई अब आप देख लो यहाँ से ये है एक, एक जो है कि यहाँ से कटा हुआ रोड, और अगला रोड जो है कि सौ मीटर पे कटा हुआ है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पचास पचास मीटर पे जो है कि देखिए रोड निकले हुए हैं। ये एक, एक और रोड निकला हुआ है इधर से आप देखो, ठीक है, यहाँ से कटा हुआ है, इधर गया हुआ है, उधर गया हुआ है, फिर वहाँ पे पॉकेट पे देखो आप, मतलब सारे जो है कि आपको सौ मीटर पे पचास मीटर पे कटिंग मिलती है। तो इससे क्या है कि जब आप पूरे डेवलपमेंट देख लेते हैं, हो जाती है पूरी डेवलपमेंट, उसके बावजूद जो है कि कंजेस्टेड नहीं लगेगा आपको एरिया, ठीक है। तो ये तो इसका फ़ायदा है ही। चलिए अब बात करेंगे प्लॉट के साइज़ की। तो दोस्तों यहाँ पर जो बेसिक प्लॉट साइज़ हैं वो 26 मीटर, 32 मीटर और 60 मीटर के मिलते हैं आपको। और ये डिपेंड करता है कि आपका बजट किस पे सेट हो जाता है, उस पे जो है कि आपको अपने हिसाब से, अपनी पॉकेट के हिसाब से आप प्लॉट जो है परचेज कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप अगर पॉसिबल हो तो कॉर्नर का ही प्लॉट लें। कॉर्नर के प्लॉट की आप विशेषता जानते ही हैं कि कॉर्नर का प्लॉट अगर आप ले लेते हैं तो सबसे बड़ी जो उसकी उसका जो बेनिफिट होता है वो ये होता है कि आपकी वेंटिलेशन की प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाती है। अगर वंस, क्योंकि ये तो टू साइड हो जाता है ओपन, तो इसलिए वेंटिलेशन की कोई प्रॉब्लम होती ही नहीं है। अच्छा, मैं आपको एक दोस्त बात बताना चाहता हूँ। आप लोन की प्रॉपर्टी तो सर परचेज करना चाहते हैं, अच्छी बात है, लेकिन एक सबसे बड़ी यहाँ पे प्रॉब्लम आती है वो ये है कि जो सर्किल रेट होता है ना, सर्किल रेट तो सत्तर हज़ार अस्सी रुपये का है रोहिणी का किसी भी सेक्टर का, ठीक है। तो उस हिसाब से आप निकाल लो, अगर आप मान लो मीटर का बता रहा हूँ रेट, सत्तर हज़ार अस्सी रुपये पर मीटर का रेट है।
और उस हिसाब से जो 26 मीटर का होगा या फिर जो 32 मीटर का होगा या फिर जो 60 मीटर का होगा, वो प्राइस जो है वही पड़ता है 18 लाख के आसपास, 23 लाख के आसपास, ऐसे मतलब साइजेज में पड़ते हैं, ठीक है ना। तो अभी क्या होता है, इस बात को आपको समझने की ज़रूरत है कि अगर मान लीजिए एक एग्जांपल बता रहा हूँ आपको, 20 लाख के प्लॉट के सर्किल रेट के हिसाब से वैल्यू है, चाहे 32 मीटर को हम मान लेते हैं तेईस, साढ़े तेईस लाख का पड़ता है, 32 मीटर का एग्जाम्पल ले लेते हैं। 32 मीटर का जो सर्किल रेट है वो पड़ेगा तेईस, साढ़े तेईस लाख रुपए के आसपास, ठीक है। अब जो सरकारी वैल्यू है वो तो है बत्तीस, बत्तीस मीटर की तेईस, साढ़े तेईस लाख रुपए, लेकिन यकीन मानिए आपको इस रेट में मिल ही नहीं सकता वो। अब डीलर क्या करते हैं कि वो तो ले लेते हैं प्लॉट, ठीक है, अब वो बेचेंगे कैसे? अब उन्होंने भाई सर्किल रेट पे ले लिया या सर्किल रेट से कम पे भी ले लिया हो सकता है जिनसे अलॉट हुआ हो। उसके बाद अब आपको ये कैसे बिकेगा कि वो आपको 35 लाख के आसपास देंगे ये प्लॉट, मान के चलिए इस बात को। अब आप कहते हो ना कि लोन हो जाएगा, लोन हो जाएगा, अब देखिए यहाँ पे मैटर, अगर आपके पास 15 लाख रुपए नहीं है तो आप कोई प्लॉट यहाँ परचेज नहीं कर सकते हो। पंद्रह लाख, दस से पंद्रह लाख रुपए अगर आपके पास कैश नहीं है तो आप नहीं परचेज कर सकते दोस्त। कैसे, उसका रीज़न बता देता हूँ, समझा देता हूँ, देखिएगा एंड तक, समझिएगा अच्छे तरीके से। साढ़े तेईस लाख रुपए इसकी ओरिजिनल वैल्यू है बत्तीस मीटर के प्लॉट की। अब ये प्लॉट आपको मिलेगा कितने में? कम से कम पैंतीस लाख में, तीस लाख में मान के चल लीजिए, चलिए तीस लाख मान लीजिए कि आपको मान लीजिए हद से हद आप सोर्स सिपारी सब लग गई और तीस लाख में आपको प्लॉट मिल गया। अब क्या होगा भाई, तीस लाख का लोन नहीं होगा, उसका रीज़न समझिए, क्योंकि जो आपको बेचेगा ना डीलर, वो आपको तीस लाख रुपए का प्लॉट कागज़ पे दिखाएगा ही नहीं, क्योंकि जो ऊपर की वैल्यू है उस पर तीस परसेंट आपको, तीस परसेंट, थर्टी परसेंट आपको टैक्स देना होगा गवर्नमेंट को प्रॉफिट का। तो भाई थर्टी परसेंट का मतलब दस लाख भी अगर आपने कमाया अगर डीलर ने, तो तीन लाख रुपए तो गवर्नमेंट को ही देने होंगे, तो कोई क्यों करेगा भाई ऐसा काम? तो इसीलिए आपको जो वो प्लॉट देते हैं वो सर्किल रेट पे देंगे। अब वो लिखवाएंगे साढ़े तेईस लाख रुपए, बाकी ब्लैक मनी के तौर पे आपको ऊपर चाहे वो तीस लाख का आपने लिया हो चाहे पैंतीस लाख का लिया हो, ऊपर की सारी रकम आपको ब्लैक मनी के तौर पे हार्ड कैश में देनी पड़ेगी और उसका कोई रिकॉर्ड भी नहीं होगा। अब आपको जो लोन मिलेगा दोस्त, वो मिलेगा साढ़े तेईस लाख की वैल्यू पे, और बैंक लोन देता है अस्सी से नब्बे परसेंट। अगर अस्सी परसेंट मान लेते हैं, नब्बे परसेंट मान लेते हैं, तो बैंक आपको मैक्सिमम जो लोन है वो साढ़े अट्ठारह लाख रुपए के आसपास देगा। अब देखिए ज़रा ध्यान से, तेईस, साढ़े तेईस लाख का प्लॉट है, बैंक आपको साढ़े अट्ठारह लाख रुपए लोन दे रहा है, लेकिन आपने तो प्लॉट की वैल्यू कितने में वो की थी, तय की थी, तीस लाख रुपए में। बैंक से आपको मिलेंगे साढ़े अठारह अठारह लाख रुपए। आपने जो बत्तीस मीटर का प्लॉट परचेज करने की सोची है वो है तीस लाख रुपए का रियल में, कागजों पे साढ़े तेईस का है लेकिन रियल में तीस लाख रुपए का है। तो साढ़े अठारह लाख रुपए आपको बैंक देगा, बाकी का जो अमाउंट है लगभग लगभग साढ़े बारह लाख रुपए वो आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा। अब आप देख लो कैसे लोगे लोन की प्रॉपर्टी। साढ़े बारह लाख रुपए आपको जेब से देना पड़ेगा, और वो तो मैं तीस का ऐसे आपको बता रहा हूँ, आप कॉर्नर का अगर प्लॉट देखोगे तो कम से कम कुछ भी मान के चलो पैंतीस लाख रुपए से नीचे नहीं मिलेगा।
तो 35 लाख रुपए और 18 लाख रुपए, अब देखिए दुगने का लगभग अंतर आ रहा है ना, तो लगभग आपको वही बात हो गई कि लगभग 15 से 17 लाख रुपए जो है कैश देने पड़ेंगे, तब आए तब आप एक 32 मीटर का प्लॉट ले सकते हैं। अब दोस्त आप बताओ मैं क्या गलत बताता हूँ, मैं क्या दिखाता हूँ? मैं आपको कॉलोनी की इसलिए दिखाता हूँ कि जितना आप यहाँ मार्जिन they रहे हो ना कैश में, उतने में तो आपको कॉलोनी में प्लॉट मिल जाएगा 50 गज का, 60 गज का कैश में बढ़िया जगह मिल जाएगा, कमर्शियल प्लॉट मिल जाएगा 15 से 30 लाख रुपए, 15 से 17-18 लाख रुपए में तो 50 गज का एल टाइप का भी मिल सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि आप जब प्रॉपर्टी लेते हैं तो फ्यूचर सोच के ही लेंगे ना। अब यहाँ पे कितनी बसावट होगी आप सोचो, कॉलोनी में आप आज लेते हो, आज से आप पैसे कमाना शुरू करोगे, दो पैसे आपके बचेंगे, दुकान खोल लो, चाहे कोई परचून की दुकान खोल लो, आपको दो पैसे हमेशा आपकी लाइफ में मिलते रहेंगे। या फिर आप जो है घर बना के रेंट पे चढ़ा दो तो भी आपका किराया आपको मिलता रहेगा। तो लाइफ तो सेट हो गई ना, है ना। बात बुरी लगी हो तो माफ़ करिएगा, ठीक है, लेकिन जो सही है वही बता रहा हूँ दोस्त। अगर आपके पास पैसा है खूब तो यहाँ इन्वेस्ट करिए, सबसे बढ़िया है। लेकिन अगर दोस्त मेहनत की कमाई है, खून पसीने से बनाई है, तो आप कॉलोनी में इन्वेस्टमेंट करिए, वो आपके लिए बेहतर होगा। उसका रीज़न बताता हूँ। आप दोस्त लोगे ना अठारह लाख रुपए आप लोन लोगे, अब लोन आप सोचिए कब तक भरेंगे, पूरे जीवन लोन भरेंगे, कम से कम पंद्रह साल बीस साल तो भरेंगे ना, और तब तक आपकी दाढ़ी मूछ पक जाएगी, आप जो है बूढ़े हो जाएंगे, और जब आनंद उठाने का टाइम आएगा तो आपके पास कुछ नहीं होगा, क्योंकि सारी आपने अपनी कमाई जो है ना वो लोन चुकाने में गंवाई है, ठीक है। तो थोड़ा दिमाग से सोचिए तो आप अपनी लाइफ में जो लास्ट के दिन होंगे ना वो काफ़ी अच्छे बीतेंगे। और तो मतलब मैं तो अपनी फीलिंग बता रहा हूँ जो है, ठीक है ना, आपका निर्णय है आप कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। बात अच्छी लगी हो तो भी ठीक है और बुरी लगी हो तो भी आपका स्वागत है, ठीक है। चलिए अब जो है कुछ आगे बात तो दोस्तों बात कर लेते हैं प्लॉट के साइज़ के अकॉर्डिंग उनके प्राइस की। देखिए अगर आप 26 मीटर का प्लॉट परचेज करते हैं तो इसमें आपकी, मैं मिनिमम वैल्यू बता रहा हूँ, याद रखिएगा, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। कॉर्नर का होगा तो वो 40 लाख भी मांग सकता है 26 मीटर के ही, ठीक है, अगर प्राइम लोकेशन पे होगा तो। तो वो छोड़िए, मैं आपको मिनिमम बता रहा हूँ कि 18 से 25 लाख में आपको 26 मीटर का प्लॉट मिल जाएगा। और जो आपका प्लॉट है 32 मीटर का, वो आपको 25 से लेकर 35 लाख में मिल जाएगा। मैं मिनिमम की बात कर रहा हूँ, इस बात का ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और 60 मीटर का जो प्लॉट है वो आपको 45 से लेकर 55 लाख में मिल जाएगा, ठीक है। वन साइड की बात कर रहा हूँ, और जो 9 मीटर के रोड पे कॉर्नर होता है उसको भी इसमें मैंने इंक्लूड किया हुआ है, ठीक है। और जो चौड़े रोड पे कॉर्नर होगा 12 मीटर पे, 24 मीटर पे, तो उसका प्राइस आप छोड़ दीजिए, उसका डीलर के ऊपर होता है। वो आपको 26 मीटर का प्लॉट भी अगर वैसी लोकेशन पे है तो आपको कम से कम 40 लाख का देगा, 35 लाख का देगा, 30 लाख का देगा, वो उनके ऊपर डिपेंड होता है। सर्किल रेट तो आपको मैंने बता ही दिया, सत्तर हज़ार अस्सी रुपये का है। आप 26 मीटर में 26 से गुणा कर लो सत्तर लाख सत्तर हज़ार अस्सी में, बत्तीस मीटर के लिए बत्तीस से गुणा कर लो, साठ मीटर के लिए साठ से गुणा कर लो। अब प्राइस आपके सामने है, ठीक है, आप इसे समझ लीजिएगा अपने हिसाब से। दोस्तों अगर वीडियो आपको कुछ समझ में आई हो, कुछ पसंद आई हो, कुछ कंटेंट लगा हो, मेरी मेहनत आपको लगी हो जायज़, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं, कोई सजेशन लेना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं जो है कि आपको अपना नंबर दे दूंगा, आप हमसे बात कर सकते हैं। और जो हमारे रेगुलर व्यूवर्स हैं उनके पास तो हमारा नंबर है ही, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।